नमस्कार, मैं praveen bajpai अपने YouTube channel math with praveen bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। SSC CGL 2023 वाले जो एस्पिरेंट हैं उनके लिए एक नहीं बल्कि एक से ज़्यादा गुड न्यूज़ है। तो सबसे पहले तो वैकेंसी का जो rti का रिप्लाई है वो भी आपका आने लगा है। एसएससी अभी से 2022 के अलावा 2023 की भी वैकेंसी जो है वो बताने लगा है, तो ये अच्छी खबर है। उसके अलावा वैकेंसी आपकी इस बार काफ़ी अच्छी रहेंगी, तो ये आपके लिए गुड न्यूज़ है। जैसे आप लोग देख पा रहे होंगे कि अभी का जो रिसेंटली डाटा है उसमें 2022 में 30,000 से ऊपर वैकेंसी है, तो इस बार भी आपकी 30,000 से ज़्यादा ही वैकेंसी रहेंगी। वैकेंसी जो है वो उम्मीद है कि 50,000 तक आपकी रह सकती है, क्योंकि 2024 में इलेक्शन है। इलेक्शन को देखते हुए गवर्नमेंट का पूरा मोटो है कि यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा जो रिक्रूटमेंट है वो आपकी कराई जाए। उसके अलावा इस वीडियो को बनाने का पर्पस सिर्फ और सिर्फ इतना है कि मैं आपको वैकेंसी का डाटा दिखाऊं, ये बताऊं कि कितनी क्या वैकेंसी आपकी रह सकती है, rti का जो रिप्लाई आया है उसमें कितनी किस डिपार्टमेंट की वैकेंसी बताई गई है। उसके अलावा जो सबसे important message है जिसके लिए मैंने इस वीडियो को बनाया वो ये है कि एक गलती इस बार आपको एग्जाम से बाहर करा सकती है। वो गलती क्या है पहले मैं उसी के बारे में आपको बता देता हूं। देखिए, इस बार 2022 से 2022 से एसएससी ने एक रूल लागू कर दिया है कि जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है उसका प्रोसेस अब एसएससी नहीं कराएगा, डायरेक्ट आपका डिपार्टमेंट में होगा। तो इससे समस्या क्या होती होगी, अब पहले क्या होता था कि एक मौका आपको मिल जाता था, मान लेते हैं कि आपके नाम में कोई मिस्टेक है या आपके सर्टिफिकेट में, जैसे आप ईडब्ल्यूएस का जो आपका सर्टिफिकेट है वो उस क्रूशियल डेट का नहीं है या कुछ और प्रॉब्लम है, तो एक मौका आपको एसएससी देती थी डीवी में और उसमें आप करेक्शन कर सकते थे या एज ए यूआर आप कंसीडर हो सकते थे। लेकिन जब डायरेक्ट आपका डिपार्टमेंट डीवी कराएगा तो फिर कोई भी जो गड़बड़ी है वो आपकी, मतलब उसमें आपको जो है वो राहत नहीं मिलेगी, आपको दिक्कत होगी। अगर ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट आपका प्रॉपर डेट का नहीं है तो आपको जनरल में ही फिर भरना पड़ेगा। और उसके अलावा अगर नाम में कोई करेक्शन है तो उसको अभी से आप इंप्रूव कर लो। उसके अलावा अगर आप ग्रेजुएट हो गए हो, आपने अपनी डिग्री नहीं मंगाई है, कभी-कभी स्टूडेंट को ये प्रॉब्लम होती है, उनकी डिग्री उनको टाइम पे नहीं मिल पाती है, तो जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनको एक बार अरेंज कर लो। उसके अलावा जो बच्चे ईडब्ल्यूएस वाले हैं वो अभी से अपना ईडब्ल्यूएस जो फॉर्म है उसको अप्लाई कर दो और ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट अपना बनवा लो। बाद में फिर क्या होगा, जब वैकेंसी आएगी आपका तो आपका उस डेट का नहीं बन पाएगा। तो ये सबसे बड़ा मैसेज है आप लोगों के लिए कि जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं उनको रेडी कर लो और जब प्रॉपर आपके पास जो डॉक्यूमेंट्स हैं वही कैटेगरी आप फिल करो। अगर ओबीसी आप प्रॉपरली हो तभी आप ओबीसी फिल करो, अदरवाइज फिर आपको दिक्कत होगी बाद में। ईडब्ल्यूएस का अगर सर्टिफिकेट आपका उस डेट का है तभी आप भरो, नहीं तो फिर आपको दिक्कत होगी। तो पहला तो मैसेज आपके लिए ये है, इसमें बहुत ही आपको सावधानी बरतनी है क्योंकि एक मिस्टेक करेंगे फिर वहां पे आपको दिक्कत होगी। डिपार्टमेंट जो है वो डायरेक्टली अगर वो चीज़ नहीं आपके पास तो फिर वहाँ से वो सारा कुछ जो है वो डिपार्टमेंट पे डिपेंड करेगा कि वो आपको रखना चाहे तो रख सकता है, नहीं तो आपकी पूरी मेहनत जो है वो बेकार चली जाएगी। तो पहला और important message आपके लिए ये है। दूसरा ये है कि आरटीआई का रिप्लाई अभी आया है आपकी वैकेंसी के रिगार्डिंग। तो आप लोग देख पा रहे होंगे एसएससी ने यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे एएसओ इन सीएसएस की वैकेंसी 2022 की बताई और 2023 की बताई। इक्वल वैकेंसी है 2022 में भी और 2023 में। ये अभी का सिनेरियो, अभी ये जो वैकेंसी है ये और भी इंक्रीज हो सकती है। नौ सौ बयासी जो वैकेंसी है वो आपकी 2022 के थ्रू फिलअप की जाएंगी और नौ सौ बयासी वैकेंसी आपकी 2023 के थ्रू फिलअप की जाएंगी। अभी ये हो सकता है 2023 वाली जो वैकेंसी अभी और इंक्रीज हो जाए। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, अभी तक हम लोगों को लग रहा था कि वैकेंसी 2022 में चालीस हज़ार तक पहुंच जाएंगी, तो अभी जो रिसेंटली आरटीआई लगाई गई उनमें अब वैकेंसी नहीं बढ़ रही, जहाँ पे बढ़ चुकी, जैसे कैग में बढ़ चुकी है, पोस्टल असिस्टेंट में बढ़, बढ़ चुकी है आपकी, और जहाँ जहाँ पे आपका मतलब आरटीआई का रिप्लाई आ चुका है वहाँ पे तो वैकेंसी बढ़ी है। लेकिन अब क्या हो रहा है कि जो वहाँ की वैकेंसी जो वहाँ पे बढ़नी थी वो अब 2023 में मर्ज हो रही है। आप लोग देख पा रहे होंगे पहले क्या हो रहा था, डबल हो रही थी वैकेंसी, तो अब आधी वैकेंसी यहाँ पे कर दी गई, आधी वैकेंसी जस्ट इक्वल वैकेंसी आप लोग देख पा रहे होंगे। तो ये आपके अच्छी के लिए अच्छी खबर है कि एएसओ इन सीएसएस की नौ सौ बयासी वैकेंसी है, तो अच्छी खासी वैकेंसी आने वाली। उसके अलावा जो पोस्टल डिपार्टमेंट है, जो पीएसए है, उसकी भी काफ़ी अच्छी वैकेंसी 2023 में भी आपको देखने को मिलेगी। 2022 में 20,000 के आसपास है, यहाँ पर भी आपको इतनी वैकेंसी देखने को मिलेगी, क्योंकि पोस्टल जो डिपार्टमेंट है उस पर गवर्नमेंट बहुत अच्छे तरीके से ध्यान दे रही है और उसको और आगे बढ़ाया जा रहा है। तो इसमें काफ़ी अच्छी रिक्रूटमेंट आपकी आने वाली। उसके अलावा इनकम टैक्स जो डिपार्टमेंट है उसमें जो कैडर है वो रिस्ट्रक्चर हो रहा है, जिसकी वजह से इतने जो पद हैं वो क्रिएट होंगे आपके। इनकम टैक्स इंस्पेक्टर के 9031 पद क्रिएट होंगे, टैक्स असिस्टेंट के 16,223 और एमटीएस में 10,270। तो आप लोग एमटीएस का देख पा रहे होंगे कि केवल और केवल एमटीएस में 11,000 से ऊपर 2022 में एमटीएस में वैकेंसी आपकी आई है 2022 के लिए, और 2023 में भी ये वैकेंसी बहुत ज़्यादा रहने वाली है। और आप देख लेना कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में ये वैकेंसी ज़्यादा रिपोर्ट होंगी। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो 25,000 से ऊपर वैकेंसी चली जाती है, और जो नया आरआर है वो अगर लागू हो गया तो 75% जो वैकेंसी है वो आपकी जो डिपार्टमेंट मतलब जो एग्जाम एग्जाम के थ्रू होंगी। तो आप खुद सोच सकते हो कि 25,000 का 75% मतलब 18,000 के आसपास जो वैकेंसी है वो आपकी यहाँ पे ओपन होंगी बच्चों की, जहाँ पे डायरेक्टली सीधे सीधे एसएससी रिक्रूट कराएगी। तो ढेर सारी वैकेंसी जो है वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में आपको देखने को मिलने वाली है। उसके अलावा एक और आपके लिए गुड न्यूज़ है। गुड न्यूज़ ये है कि आपका एसएससी ने कैलेंडर जारी कर दिया 2022-23 का, और आपका जो एग्जाम है tier-1 का वो जू आपका जून जुलाई में होगा। और ये मान के चलिए, ये पूरी पक्की खबर मैं आपको दे रहा हूँ कि दिसंबर 2023 तक इसका जो complete process है वो हो जाएगा और आपको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी, क्योंकि मिशन मोड पे चल रहा है, हर महीने पे रोजगार मेला आयोजित किया जा रहा है। तो एसएससी का पूरा जो पीएमओ की तरफ से डायरेक्टली यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस है कि जितनी भी रिक्रूटमेंट है उनको काफ़ी फास्ट किया जाए। और अब डीबी का प्रोसेस हटने से क्या होगा कि आपका जो प्रोसेस है उसमें बहुत कम टाइम लगेगा। जो मेन से टाइपिंग आपका उसी दिन हो जाएगा, डिस्क्रिप्टिव को हटाई दिया है, तो प्रोसेस काफ़ी कम हो गया है आपका। यहाँ पे tier-1 exam होगा, फिर मेंस, मेंस के साथ ही टाइपिंग और जस्ट आपका फाइनल रिजल्ट फिर डिक्लेयर होगा। तो ये जो प्रोसेस है ये भी काफ़ी फास्ट आपका होने वाला है। तो इसलिए आप सभी से यही कहना चाहता हूँ कि इतनी सारी गुड न्यूज़ है आपकी, आपके लिए, तो इन गुड न्यूज़ के बावजूद भी अगर आप सिलेक्शन नहीं ले पाए तो फिर आपको प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि उसके बाद पता नहीं कितनी अच्छी वैकेंसी आएंगी या नहीं आएंगी। तो दवा की प्रिपरेशन करिए। अगर 2022 में आपका अच्छा स्कोर नहीं बन पाया तो, तो आपको वो आपकी मेहनत जो है बेकार नहीं जाएगी। आप मेहनत लगातार करते रहिए, ये मेहनत 2023 में आपके काम आएगी। तो उसके लिए जम के प्रिपरेशन करिए और इस बार आपको सिलेक्शन लेना ही लेना है। तो उम्मीद करता हूँ कि जिस पर्पज़ से मैंने इस वीडियो को बनाया वो उस चीज़ को आप समझ पाए होंगे। आपको करना क्या है, जस्ट फॉर मोटिवेशन के लिए मैंने इस वीडियो को बनाया कि आप में एक मोटिवेशन आए और आप अच्छे तरीके से अपनी प्रिपरेशन करिए। तो करना क्या है, इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करना है। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।